हेलो दोस्तों, welcome back to the channel of SARANG GUJARATHIS COMMERCE ACADEMY। कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों अभी तक मैंने आपके 11th accounts के लगभग 56 लेक्चर्स अपलोड किए हैं। I hope आपने हर एक लेक्चर को पक्का देखा होगा। तो जो भी मेरा लेक्चर नंबर 56 था गाइस, तो लेक्चर नंबर 56 में वहां पे मैंने आपके साथ आ, आपके टेक्स्ट बुक का जो भी पेज नंबर 55 है, तो आपके टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 55 का एग्जाम्पल नंबर सेकेंड और साथ साथ में दोस्तों यहाँ पे हमने आगे कुछ चीजें देखी थी, जैसे कि वहां पे हमने देखा था कि एग्जैक्टली कैश परचेस क्या होता है और कैश परचेस के टाइम पे वहां पे हमको एंट्रीज कैसी करनी चाहिए और क्रेडिट परचेस के टाइम पे एंट्रीज कैसी करनी चाहिए। तो आज का जो भी अपना लेक्चर नंबर 57 रहेगा दोस्तों, तो ये लेक्चर नंबर 57 में यहाँ पे अपन एक अगला कॉन्सेप्ट देखेंगे जिसका नाम है रिटर्न आउटवर्ड या परचेस रिटर्न अकाउंट क्या होता है, कौन से कौन से सिचुएशन में यहाँ पे हम परचेस रिटर्न करते हैं और इसके ऊपर क्या अपन यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स भी देख लेंगे। तो जल्दी से आ जाओ दोस्तों आपके टेक्स्ट बुक के नंबर 56 के ऊपर। अभी देखो यहाँ पे वो क्या बोले दोस्तों, रिटर्न आउटवर्ड। तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि रिटर्न आउटवर्ड मतलब क्या दोस्तों, कि जो भी चीजें आपने परचेस की है वो चीज आप क्या करते हो, वापस रिटर्न करते हो, राइट। और जब भी आप वो चीजें रिटर्न करते हो तो आपके पास से वो गुड्स क्या हो रहे बोलो, जाते हैं, समझा। इसलिए अपन इसको बोलते हैं दोस्तों रिटर्न आउटवर्ड। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। तो सबसे पहले एक बात समझ लें दोस्तों कि आ, बहुत बार क्या होता है कि बिजनेस में हमने जो भी चीजों का ऑर्डर किया है या हमने जो भी चीजें परचेस की है वो हमको नहीं आती है, इसकी वजह से वो गुड्स को हम वापस रिटर्न कर देते हैं। तो देखो यहाँ पे उन्होंने क्या लिखा है, this accounting is recording return of goods purchase. मतलब क्या कि जो भी परचेस रिटर्न अकाउंट है, तो परचेस रिटर्न अकाउंट का रोल कब आता है बोलो, परचेस रिटर्न अकाउंट का रोल ये तब आता है जब हमने परचेस किए हुए गुड्स को हमको वहां पे वापस करना पड़ता है, ठीक है। आगे क्या बोल रहे हैं देखो जल्दी से यहाँ पे, sometimes goods are return to the supplier for various reasons like, मतलब क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि बहुत बार क्या होता है दोस्तों कि अपने बिजनेस के अंदर अपन जो भी गुड्स परचेस करते हैं हमको रिटर्न देना पड़ता है, तो उसके क्या क्या रीजंस है, जैसे कि for example goods, goods are not according to sample. मतलब क्या रे कि अब जिस तरीके से हमने पहले at the time of purchase हमने वहां पे देखा था सैंपल, तो वैसे हमको गुड्स नहीं आए, तो वो केस में हम उसको रिटर्न कर सकते हैं। दूसरा क्या बोल रहा है, इंफेरियर क्वालिटी। इंफेरियर क्वालिटी मतलब क्या दोस्तों, अगर मान लो कि लो क्वालिटी या हल्के क्वालिटी के गुड्स अगर आपको मिलते हैं। तीसरा क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, goods are damage in transit. Damage मतलब क्या दोस्तों कि फॉर एग्जांपल ट्रांसपोर्टेशन में वगैरह अगर वो खराब हो गए वो केस में, अगर डिफेक्टिव गुड्स अगर हमको आ गए वहां पे, है ना, या क्या बोल रहा है goods are received in excess quantity in order. मतलब क्या रे कि अब फॉर एग्जांपल मान लो मैंने 100 अगर क्वांटिटी का अगर मैंने ऑर्डर दिया था, राइट, और मान लो सामने वाले ने मुझे 150 क्वांटिटी सेंड यहाँ पे उसने मुझे भेज दिया, उसने मुझे सेंड किया, तो ये केस में क्या होगा दोस्तों कि जो भी मुझे एक्सेस यहाँ पे 50 गुड्स मिले हैं इसको मैं उनको रिफंड, मतलब रिफंड रिटर्न कर दूंगा, राइट। आगे क्या बोल रहे देखो, Delay in supply of goods मतलब क्या रे बाबा, मैंने सामने वाले को ऑर्डर तो दे दिया था, सामने वाले मुझे बोला कि मैं तुमको आठ दिन में गुड्स का डिलीवरी दे दूंगा, लेकिन उसने आठ दिन में नहीं दिया, तो वो केस में अपन जो भी गुड्स हमको लेट मिले हैं उसको हम रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है बोलो दोस्तों, दोस्तों जल्दी से, हमारे रिटर्न करने के रीजन से, जो भी हमने परचेस किया है उसको वापस देने के रीजन से। तो अभी यहाँ पे क्या बोल रहा है, thus when goods purchase are return to the supplier it is called as return outward and purchase return. तो इतना समझ लो दोस्तों कि जब भी अपन परचेस किए गुड्स को अगर वापस देते हैं तो वो सिचुएशन में अपन उसको बोलते हैं दोस्तों रिटर्न आउटवर्ड, या क्या बोलते हैं बोलो, परचेस रिटर्न बोलते हैं, ठीक है। अभी ध्यान देना आगे क्या लिखा है यहाँ पे, तो return goods worth rupees two thousand to Mrs Sonali, right. मतलब क्या समझ लो, तो इसका मतलब यह होता है दोस्तों कि यहाँ पे आपने क्या किया था बोलो, सोनाली के पास से यहाँ पे आपने परचेस किया था, ठीक है। और बाद में क्या हो गया, मान लो कुछ भी रीजन से आपने मान लो सोनाली को गुड्स वापस दे दिया। अभी मुझे एक बात बताओ बोला कि जब भी आपने सोनाली के पास से गुड्स वापस परचेस किया था, जब भी आपने सोनाली के पास से गुड्स परचेस किया था, राइट, तो वो टाइम पे आपने क्या एंट्री किया होगा दोस्तों, वो टाइम पे आपने एंट्री किया होगा परचेस अकाउंट डेबिट टू क्या होगा वहां पे आपने सोनाली अकाउंट। यस और नो बताओ, जब भी आपने सोनाली के पास से परचेस किया होगा तो वो टाइम पे आपने परचेस टू सोनाली यही तो एंट्री किया होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है बोलो, आपने सोनाली के पास से जो भी गुड्स लिए हैं उसको आप उसको वापस दे रहे हो। कॉन्सेप्ट समझा क्या? तो वो केस में क्या करना है दोस्तों, ये जो भी हमने परचेस का एंट्री किया था ये एंट्री को हमको इनवर्स या बोल सकते हैं यहाँ पे अपन रिवर्स करना है। क्या करना है बोलो, इसको उल्टा करना है, राइट। और सिर्फ वहां पे जब भी अपन उल्टा करेंगे तो एंट्री क्या आएगा बोलो, यहाँ पे हमारा एंट्री आएगा दोस्तों सोनाली अकाउंट डेबिट टू क्या आएगा बोलो, परचेसेस अकाउंट, राइट। सिर्फ याद रखना कि जब भी अपन परचेस रिटर्न करते हैं तो यहाँ पे परचेस की जगह पे यहाँ पे अपन लिखेंगे दोस्तों परचेस रिटर्न अकाउंट। क्या लिखेंगे बोलो, परचेस रिटर्न अकाउंट, या इसकी जगह पे यहाँ पे आप लिख सकते हो दोस्तों रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट। क्या लिख सकते हो बोलो, रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट भी लिख सकते हो, समझा। अब ऐसे क्यों किया ध्यान दो, मुझे एक बात बोलो, जब भी मैं सोनाली को गुड्स वापस दे रहा हूँ, राइट, तो क्या वो टाइम पे दोस्तों सोनाली वो गुड्स की रिसीवर है क्या नहीं, बताओ जल्दी से। हाँ, सोनाली वो गुड्स की रिसीवर है। कॉन्सेप्ट समझा? तो जो भी पर्सन रिसीवर होता है उसको अपन क्या करते बोलो, डेबिट करते। हमने यहाँ पे गोल्डन रूल देखा था कि नहीं, वहां पे मैंने आपको पढ़ाया था डेबिट the receiver. तो जब भी मैं सोनाली को गुड्स वापस दूंगा तो वहां पे सोनाली कौन बन जाएगी बोलो, रिसीवर बन जाएगी, इसलिए सोनाली को यहाँ पे मैंने डेबिट किया, समझा। ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ। और जब भी दोस्तों मेरे पास से गुड्स जाएगा मतलब क्या होगा बोलो, यहाँ पे जो भी गुड्स मेरे पास से जा रहा है उसको मैं क्रेडिट कर दूंगा, क्योंकि मेरा स्टॉक क्या हो रहा है बोलो, कम हो रहा है, समझा। तो इसलिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा दोस्तों, रिटर्न आउटवर्ड या परचेस रिटर्न को क्रेडिट कर दूंगा। क्लियर है क्या बताओ। तो हमेशा रखना दोस्तों कि जब भी आप परचेस रिटर्न करते हो तो वो टाइम पे क्या एंट्री करोगे आप, जो भी पर्सन ने आप, जो भी पर्सन को आपने रिटर्न किया है वो पर्सन को आपको डेबिट करना है और आपको यहाँ पे परचेस रिटर्न को क्रेडिट करना है। किसको क्रेडिट करना है बोले, यहाँ पे परचेस रिटर्न को आपको यहाँ पे क्रेडिट करना पड़ेगा। समझ रहे हो क्या आप? I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, ठीक है।
चलो बहुत बढ़िया है। अभी देखो दोस्तों, जैसे हमने लास्ट लेक्चर में परचेसेस के बारे में देखा था कि नहीं, वैसे ही आपको मैं ये लेक्चर में sales के बारे में सिखाऊंगा, ठीक है। तो अभी sales मतलब क्या रहेगा इसके, अपन मान लो कि मैं ग्रोसरी शॉप चला रहा हूँ, ठीक है, तो सामने वाले को मैं अगर कोई गुड्स बेचता हूं तो उसको मैं क्या बोलूंगा, बोलो sales बोलूंगा, यस और नो बताओ। अभी जब भी दोस्तों अपन sales करते हैं ना, या कोई भी बिजनेस में जब भी sales करते हैं दोस्तों, तो sales ये दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है यहाँ पे हमारा कैश sales, पहला कौन सा होता है बोलो, कैश sales होता है। और दूसरा होता है दोस्तों यहाँ पे हमारा क्रेडिट sales. दूसरा कौन सा होता है बोलो, क्रेडिट sales होता है, समझा। अभी कैश सेल का क्या मतलब होगा रे, तो कैश सेल मतलब दोस्तों आप क्या कर रहे हो, सामने वाले को गुड्स बेच रहे हो, सामने वाले को आप सेल कर रहे हो, और वही टाइम पे आप सामने वाले के पास से क्या कर रहे हो बोलो, कैश ले रहे हो। कॉन्सेप्ट समझा। और क्रेडिट सेल मतलब क्या कि बाबा आप सामने वाले को गुड्स तो दे रहे हो, लेकिन आप सामने वाले के पास से इमीडिएट पैसा नहीं ले रहे हो, समझा। तो याद रखना कैश सेल मतलब क्या कि जब भी आप गुड्स बेचते हो, अगर वही टाइम पे अगर आपको पैसा मिलता है तो उसको अपन कैश sales बोलते हैं। और अगर आप मान लो कि जब भी गुड्स बेच रहे हो और मान लो उसके बाद अगर आपको फ्यूचर में कभी पैसा मिलने वाला रहेगा तो उसको आप क्रेडिट sales बोलते हो, समझ रहे हो। चलो तो अभी देखो यहाँ पे उन्होंने एक ट्रांजैक्शन दिया है, प्लीज ध्यान देना। एग्जांपल नंबर 4 में देखो क्या बोल रहा है, sold goods worth rupees five thousand for cash to mister Govind. अभी ध्यान दो, देखो यहाँ पे आपने क्या किया, गोविंद नाम के बंदे को पांच हजार रुपए के गुड्स बेचे और आपने इमीडिएटली कैश ले लिया, बराबर है क्या नहीं। अभी तुम मुझे एक बात बोलो कि जब भी आप सामने वाले को यहाँ पे गुड्स बेच रहे हो तो क्या आपके पास कैश आ रहा है नहीं क्या बोलो, आ रहा है, है ना। कैश आपका क्या है बोलो, एसेट है। तो जब भी आपके पास कैश आएगा तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि बोलो कि आपके एसेट वहां पे इंक्रीज हो रहे हैं, वहां पे आपके एसेट बढ़ रहे हैं, बताओ जल्दी से। ऑब्वियसली ऐसे बोल सकता हूं। तो हमेशा रखना बेटा कि जब भी आपके बिजनेस में कैश आता है तो वो टाइम पे आप क्या करोगे बोलो, वो टाइम पे वहां पे आप कैश अकाउंट को डेबिट करोगे। क्या करोगे बोलो दिस दोस्तों, आप यहाँ पे कैश अकाउंट को डेबिट करोगे। और आप मुझे एक बात बोलो ना, जब भी आप sales कर रहे हो तो sales की वजह से आपका फायदा है क्या नहीं बोलो, फायदा है। फायदा मतलब इनकम। तो वहां पे मैंने आपको सिखाया था कि जब भी आपका इनकम बढ़ेगा तो वो इनकम जो भी रीजन की वजह से बढ़ रहा है उसको क्रेडिट कर दो। तो यहाँ पे आपका पैसा या यहाँ पे आपका इनकम क्यों बढ़ रहा है बोलो, sales की वजह से, समझा। तो जिंदगी भर एक बात याद रखना, जब भी आप कैश sales करते हो तो वो टाइम पे आपका एंट्री आएगा दोस्तों cash account debit to sales account. क्या आएगा बोलो, cash account debit to sales account आएगा, समझा। और यहाँ पे नरेशन क्या आएगा बोलो, तो यहाँ पे आपका नरेशन आएगा दोस्तों being good sold for cash to mister Govind. ये यहाँ पे आप ऐसे भी लिख सकते हो, being amount received for Govind from Govind for sale of goods. क्या लिख सकते हो बोलो, being amount received from Govind for sale of goods, ऐसे आप वहां पे लिख सकते हो। कॉन्सेप्ट समझा क्या, बहुत अच्छा है, ठीक है। चलो अभी अगला है दोस्तों यहाँ पे आपका क्रेडिट sales, ठीक है। अभी क्रेडिट सेल मतलब क्या है दोस्तों, आप सेल कर रहे हो, पैसा बाद में आ रहा है। तो देखो जल्दी से इसके ऊपर का एग्जांपल क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, Sold goods to mister Govind for thirty thousand. Okay, तो यहाँ पे क्या लिखा है, एक्चुअली ये फॉर थर्टी थाउजेंड नहीं चाहिए दोस्तों, यहाँ पे ऑफ रुपीज थर्टी थाउजेंड चाहिए। क्या चाहिए बोलो, ऑफ रुपीज। फॉर मतलब आपने कैश लिया और पैसा आपने, आपने कैश लिया और वहां पे सेल किया, ऐसा होता है, राइट। तो ऐसा यहाँ पे मतलब नहीं है, तो यहाँ पे ऑफ रुपीज चाहिए, वहां पे प्रिंटिंग मिस्टेक है। अभी ध्यान दो, तो यहाँ पे आपने क्या किया बोलो, गोविंद को आपने यहाँ पे सेल किया, बराबर है क्या बताओ, और आपने कैसे किया बोलो, यहाँ पे क्रेडिट पे किया। मुझे एक बात बोलो, जब भी आप ये केस में दोस्तों गोविंद को क्रेडिट पे उधारी पे बेच रहे हो तो क्या आपको इमीडिएट पैसा आ रहा है क्या दोस्तों? नहीं आ रहा है। तो क्या आपको फ्यूचर में गोविंद के पास से लेना है क्या बोलो? लेना है, है ना। तो मैंने आपको सिखाया था कि बाबा जब भी आपको किसी भी पर्सन के पास से फ्यूचर में पैसा लेना होता है तो वो पर्सन हमारा कौन बन जाता है दोस्तों, डेटर बन जाता है। कॉन्सेप्ट समझा? और डेटर को हमेशा क्या करते हैं दोस्तों, डेबिट करते। ध्यान में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूं? तो इसलिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा दोस्तों, गोविंद को मैं बेच रहा हूं, मतलब गोविंद रिसीवर भी है और गोविंद के पास से मुझे फ्यूचर में पैसा लेना है, तो मैं गोविंद अकाउंट को डेबिट करूंगा और यहाँ पे सेल अकाउंट को क्रेडिट कर दूंगा। कॉन्सेप्ट समझा? और नरेशन क्या लिखूंगा, being good sold on credit to mister Govind. समझा क्या? ऐसा आपको वहां पे नरेशन लिखना पड़ेगा। गाइस आपको समझ रहा है क्या, मुझे कमेंट में पक्का बताना, ठीक है। चलो अभी अगला है दोस्तों यहाँ पे आपका return inward, मतलब क्या sales रिटर्न, मतलब क्या दोस्तों कि फॉर एग्जांपल मान लो आपने सामने वाले को एक आधे गुड्स बेचे रहेंगे, ठीक है, लेकिन मान लो कुछ रीजंस की वजह से सामने वाले को वो गुड्स अच्छे नहीं लगे रहेंगे, तो सामने वाले ने आपको क्या कर दिया रहेगा, वो गुड्स को वापस दे दिया होगा। हो सकता है कि नहीं हो सकता है बोलो, हो सकता है। कॉन्सेप्ट समझा? तो जब भी दोस्तों आपने जो भी गुड्स बेचे हैं, अगर वो गुड्स अगर आपको वापस आ रहे हैं तो उसको अपन क्या बोलते बोलो, sales रिटर्न बोलते। ध्यान में आ रहा है क्या तुमको? अभी मुझे एक बात बोलो, आप जब भी आप sales करते हो तो sales को क्या करते थे बोलो आप, क्रेडिट करने के, बराबर है क्या नहीं? अभी आपको क्या बोल रहा है बोलो, यहाँ पे जो भी आपने सेल किया वो, वो सभी चीजें आपको यहाँ पे वापस आ रही है, कॉन्सेप्ट समझा? और जब भी आपको वापस आ रही थी इसको अपन क्या बोलते हैं बोलो, return inward या sales रिटर्न बोलते हैं। तो हमेशा रखना बेटा, जब भी sales रिटर्न होगा तो वो टाइम पे यहाँ पे हम sales रिटर्न अकाउंट को डेबिट करेंगे और जो भी बंदा हमको यहाँ पे sales रिटर्न कर रहा है उसको हम क्रेडिट करेंगे। ऐसा क्यों? सीधी बात है ना दोस्तों, मान लो कि मैंने गोविंद को गुड्स सेल किए थे और बाद में मान लो गोविंद मुझे वो गुड्स ला के दे रहा है, तो जब भी गोविंद मुझे ये गुड्स वापस दे रहा है तो ये केस में दोस्तों गोविंद मेरा कौन, गोविंद कौन बन जाएगा बोले, यहाँ पे गिवर बन जाएगा। तो आपको मैंने सिखाया था क्रेडिट the giver, concept समझा क्या? तो हमेशा रखना बेटा कि जब भी आपका sales रिटर्न होगा तो वो टाइम पे sales रिटर्न को डेबिट करना है और गिवर जो भी बंदे ने आपको गुड्स वापस दिए उसको क्रेडिट करना है, समझा? तो नरेशन क्या लिखोगे, Being good sold return by Govind, मतलब क्या, या, या आप यहाँ पे ऐसा भी लिख सकते हो कि being sales return is made by Govind. क्या लिख सकते हो बोलो, being sales return is made by Govind. Concept समझा क्या? तो आज के लेक्चर में यहाँ पे अपन ने क्या क्या देखा बोलो जल्दी से। सबसे पहले यहाँ पे मैंने आपको परचेस रिटर्न के रीजंस वगैरह बताए, फिर परचेस रिटर्न के केस में हमको वहां पे कौन सा एंट्री करना पड़ सकता है वो मैंने आपको बताया, फिर वहां पे अपन ने sales मतलब क्या देखा, sales में कैश सेल अगर होगा तो क्या एंट्री होगा, क्रेडिट सेल अगर होगा तो क्या एंट्री होगा, है ना। और साथ साथ में दोस्तों वहां पे हमने return inward मतलब sales रिटर्न के बारे में भी देखा और उसका भी यहाँ पे हमने एक एग्जांपल देख लिया। कॉन्सेप्ट समझ रहे हो? देखो अपन आने वाले और चार पांच लेक्चर है ना, बस छोटे छोटे लेक्चर वीडियोस में आपके लिए बनाऊंगा और वहां पे मैं क्या करूंगा दोस्तों, ये जो भी छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है ना, ये कॉन्सेप्ट मैं आपको एक बार समझा दूंगा, तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा दोस्तों कि जब भी अपन JOURNAL वाला प्रॉपर एक, अ, क्या बोल सकते हो अपन एक डेडिकेटेड क्वेश्चन करेंगे तो वो टाइम पे वहां पे आपको बहुत हेल्प हो जाएगा, ठीक है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। अगर लेक्चर अच्छा लगे तो लेक्चर को क्या करने का, पक्का वीडियो को लाइक करने का, चैनल पे नए रहेंगे तो पक्का सब्सक्राइब करना और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं सबको पक्का शेयर कर देना, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में वहां पे मैंने आपको अपने अकेडमी का व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दे दिया है और अपने एप्लीकेशन का भी मैंने लिंक दे दिया, ठीक है। तो हर एक इसमें आप कनेक्ट हो जाना। तो मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।